नमस्कार जी, मैं हूं पुनीत, आप देख रहे हैं astro OPD प्रोग्राम में आपका तहे दिल से स्वागत करते हैं। आज फिर हाजिर हैं आपके सामने कुछ ऐसी बातें करने के लिए जो सिर्फ और सिर्फ बेनिफिट करेंगी, जो सिर्फ और सिर्फ आपका फ़ायदा सोचती हैं। और हमेशा यही रहेगा कि astro OPD के इस मंच में आपको मुश्किलें नहीं मिलेंगी, आपको हल मिलेंगे। तो ये जो नंबर लिखे हुए हैं ये आप ही के लिए हैं। गुड लक रिपोर्ट जो होगी उस पर भी बात होगी और टिप ऑफ द डे वो जो सबसे इंटरेस्टिंग रहती है वो हम जाते जाते आपको ज़रूर देंगे। सो, आज का ये जो एपिसोड है थोड़ा सा डराने वाला है, लेकिन उससे ज़्यादा समझाने वाला है। डराने वाला मैं क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग डर जाते हैं, अगर ऐसा हुआ तो क्या होगा। उस डर को तो ख़त्म किया जाएगा, लेकिन साथ साथ में कुछ सच्चाइयाँ बताई जाएंगी जो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। बात राहु की है जो दर दर की ठोकरें खिला देता है, जो अचानक प्रॉब्लम्स क्रिएट कर देता है। अगर राहु ख़राब हो तो क्या होता है और फिर ठीक कैसे करें, ये सब के बारे में बात करेंगे। सुनील जी हमारे साथ मौजूद है, पहले स्वागत कर लेते हैं। बहुत बहुत स्वागत है सुनील जी।
नमस्कार पुनीत जी, नमस्कार जी।
सुनील जी, राहु जो है, हम राहु के बारे में बहुत अपने अक्सर एपिसोड्स में बहुत अच्छी अच्छी बातें करते हैं, लेकिन राहु राहु के साथ बहुत कुछ बुरा भी जुड़ा हुआ है और बहुत कुछ जुड़ा हुआ है।
जी जी जी
ऐसे में बहुत सारे लोग कहते हैं कि मेरा तो राहु खराब है, मेरा शनि खराब है। जब राहु खराब होता है उसकी चाल कैसी होती है, कहाँ पे जाके वो चोट करता है और उसको ठीक करने के लिए क्या क्या कर सकते हैं, ऐसे ही कुछ सवाल आज।
हम्म जी जी पुनीत जी, बहुत ये संगीन एक विषय है, क्योंकि राहु और शनि और केतु ये जिंदगी में दुख के, सुख के तो हैं ही हैं, दुख के कारक ज़्यादा हैं, तकलीफ के कारक का ज़्यादा हैं। जितने लोगों को सज़ा भुगतनी पड़ती है, खास करके जेल के अंदर या नज़रबंद रहना पड़ता है, बंधन दोष इसको बोलते हैं, और बंधन योग भी है, इसको कुछ लोग दोष बोलते हैं, कुछ योग बोलते हैं। सो कुंडली में कुछ सर्टन ऐसे आ, होते हैं, कॉम्बिनेशन होते हैं जिनकी वजह से ये योग बनते हैं। और डायरेक्ट इन्वॉल्व कौन होता है इसमें? राहु। राहु कुंडली में खराब हो जाए, ऐसे लोगों का लाइफ पैटर्न बड़ा अजीब रहता है, बड़ा अनप्रडिक्टेबल रहता है। कई लोग खराब राहु में बहुत राइज कर जाते हैं, बहुत राइज कर जाते हैं। राहु के ऊपर अच्छे प्लेनेट की अगर दृष्टि हो तो राहु बैलेंस्ड रहता है, और अगर राहु के ऊपर दृष्टि ना हो, अकेला हो, इसको ऐसे समझ लीजिए, एक हाथी जो पागल हो चुका हुआ है और उसको संभालने वाला या रोकने वाला कोई नहीं है, या उसको कंट्रोल करने वाला कोई नहीं है, वो किस तरह का उत्पात मचा सकता है या मचाता है। जो सामने आएगा तहनस कर देगा, जो सामने आएगा तोड़ देगा, जो सामने आएगा उसकी जान ले लेगा। सो खराब राहु और खराब और एक पागल हाथी, मैं इसको सेम समझता हूं। खराब राहु आपकी लाइफ में वही उथल पुथल करता है जो एक पागल हाथी करता है।
इस हद तक डैमेज करता है कि इंसान को ना घर का ना घाट का बनाता है। आपकी जिंदगी में आने वाली अचानक ट्रबल्स जिसका कभी आपने सोचा भी ना हो, ये राहु के अधीन है। राहु के पर्टिकुलर प्लेस में होना, राहु का कुंडली में नीच होना भटकाव की स्थिति बनाता है, भटकाव कर देता है बहुत सा। ऐसे बच्चों की, ऐसे लोगों की बिगड़ने की जो फ्रीक्वेंसी रहती है या टेंडेंसी रहती है वो बहुत ज़्यादा रहती है। ऐसे बच्चों पे स्पेशल फोकस करना पड़ता है, कहाँ जा रहे हैं, किसके साथ जा रहे हैं, कहाँ बैठ रहे हैं, क्या संगति है, क्या सोसाइटी है, क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, क्योंकि इनको सोसाइटी से या इनको लोगों से कोई फर्क नहीं पड़ता। सोसाइटी क्या कहेगी इनके लिए कोई मायने नहीं रखती। जिनकी कुंडली में राहु खराब हो उनके लिए बाउंडेशंस में रह पाना बहुत मुश्किल है। वो दुनिया का हर वो काम कर लेते हैं जो समाज के अधीन है। एंटी सोशल काम में मैक्सिमम राहु खराब वाले लोग देखे गए हैं। जो क्रिमिनल्स हैं, जिनका रिकॉर्ड क्रिमिनल्स में आता है, जिनका सोसाइटी में एंटी सोसाइटी एलिमेंट्स जिनको हम कहते हैं, वो लोग, उनकी कुंडली उठाइए, किसी की कुंडली उठाइए, जो लोग पर्टिकुलरली क्रिमिनल हैं उनकी कुंडली उठाएंगे, आपको उसके अंदर राहु डेफिनेटली खराब मिलेगा, क्योंकि उनको बाउंडेशंस में रहना, सोसाइटी कस्टम में रहना पसंद नहीं होता। वो हर वो काम करते हैं जो उनको पसंद है और वो होता दूसरा काम है जो कानून के अधीन नहीं होता, उनका राहु खराब होता है। जिनका राहु अच्छा हो, जिनका शनि अच्छा हो, वो कानून को मानते हैं। जिनका राहु खराब हो, जिनका शनि खराब हो, वो कानून के दायरे से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं। वो कानून की बाउंडेशंस में नहीं रह सकते, लिमिटेशंस में नहीं रह सकते। उनको आउट ऑफ द बॉक्स जाना है, उनको वो हर काम करना है जो उनको अच्छा लगता है। लेकिन एक दायरा जो बनाया गया हुआ है सरकार की तरफ से, फैमिली की तरफ से, परिवार की तरफ से, एक लिमिट्स होती है हर बच्चे की कि इस लिमिट से बाहर नहीं जाना, वो लिमिट्स वो क्रॉस करते हैं। या वो अच्छे के लिए करते हैं या वो बुरे के लिए करते हैं। राहु अच्छा है तो अच्छा लेके जाएगा, बहुत हाइट देगा, बहुत ऊंचाई देगा, बहुत कुछ देगा। खराब होगा तो बहुत कुछ डैमेज करेगा, बहुत कुछ खराब करेगा। सो, केतु खराब हो कुंडली के अंदर, इंसान केतु खराब होने की वजह से इंसान धर्म को नहीं मानता, क्योंकि केतु स्पिरिचुअलिटी को जो है रिप्रेजेंट करता है। स्पिरिचुअलिटी जो है उसका कारका भी है। जिनके केतु अच्छे होते हैं, जिनकी कुंडली में केतु लगन में होते हैं, जिनके केतु के कुंडली में केतु गुरु के साथ होते हैं, जिनके कुंडली में केतु नाइन्थ हाउस को एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं या नाइन्थ हाउस में बैठे होते हैं, ऐसे लोग स्पिरिचुअल होते हैं। लॉजिक पता हो ना हो, लेकिन होते स्पिरिचुअल हैं। लेकिन केतु खराब हो तो स्पिरिचुअलिटी कहीं नहीं होती, मानते नहीं है। लॉजिक क्या है जी, क्यों इस इंसान के पास क्या है, कौन सी शक्ति है जो हमें ठीक कर देगा? वो बिना वजह के क्वेश्चंस धर्म को लेके, खास करके जो धर्म का मिसयूज भी करते हैं, केतु खराब, धर्म का मिसयूज करके लोग आ, जो हमारा हम कह सकते हैं कि पॉलिटिशियंस के ऊपर फायदा ले जाते हैं।
सो केतु खराब की निशानियां कि फायदा कैसे लेना है, फायदा लेना जानते हैं, लेकिन केतु अच्छा हो तो लोग अपने लिए, स्पिरिचुअलिटी के लिए, अपने धर्म के लिए बहुत ज्यादा स्टीक रहते हैं, धर्म को मानते हैं, चाहे धर्म कोई भी हो मानते हैं, किसी के धर्म की रिस्पेक्ट नहीं करते, उसको इज्जत देते हैं। केतु खराब हो, अपने धर्म को भी कोसना, दूसरे धर्म को भी कोसना, अपने भगवान को भी कोसना, दूसरे भगवान को भी कोसना। कुछ ना समझ आया, भगवान है ही नहीं दुनिया में, बेकार है, कुछ नहीं है, मूर्तियां हैं, कुछ नहीं है। ये सब खराब केतु की निशानी है। जिंदगी में कोई फास्ट नहीं रखते ऐसे लोग। जितने लोग रूल्स तोड़ते हैं, अंडर टेबल पैसा लेते हैं, राहु खराब। रेड लाइट जंप करना, राहु खराब। डिसिप्लिन में नहीं रह सकते, नहीं पेशेंस उसमें, ऐसे इंसान में कि मैं वेट करूं, मेरा सिग्नल हो तो मैं वेट करूं, पेशेंस नहीं होती। राहु खराब हो, इंसान के अंदर पेशेंस खत्म हो जाती है। अभी के अभी बस करना है, जैसे मर्जी करना है। किसी को देख लिया, राहु खराब की निशानी, किसी को देखा उसका घर बहुत सुंदर है, मुझे तो ऐसा ही घर चाहिए, गाड़ी अच्छी देखी, मुझे तो यही गाड़ी चाहिए, मुझे तो यही लेनी है। नहीं अच्छा सीधे तरीके से घी निकलेगा तो उंगली टेढ़ी कर लेंगे, निकालना है किसी तरह से निकालना है, मतलब कहने का कि रास्ता सीधा नहीं है तो वो रास्ता उल्टा इख्तियार कर लेंगे। और ऐसे लोगों को गलत संगत ज्यादा अट्रैक्ट करती है, सही संगत इनको समझ नहीं आती, ज्ञान की बातें कभी समझ नहीं आएंगी, कभी समझ नहीं आएंगी। समझ क्या आएगा? शॉर्टकट्स। राहु प्रधान लोग शॉर्टकट मारने में बड़ा विश्वास करते हैं, और जिनकी कुंडली में राहु बहुत इफेक्टिव हो, बहुत ज्यादा प्रभाव हो, लगन में राहु हो, तो ये लोग शॉर्टकट से इनके काम भी हो जाते हैं। और शॉर्टकट ये मानते भी हैं कि हमें ये वाया दिल्ली जाना चाहिए, वाया हम ना ये जाते हैं, हम कोई अंदर का रास्ता ढूंढते हैं, हम घूम के नहीं जा सकते, क्योंकि उनको शॉर्टकट पसंद होती है। और जिनका राहु अच्छा है तो वो पूरे लंबे रास्ते जाएंगे, क्योंकि उनकी स्टेबिलिटी बड़ी दूर तक रहती है। सो राहु देता भी बहुत कुछ है और राहु छीनता भी बहुत कुछ है। माँ बाप की कहना ना मानना, पेरेंट्स के ऊपर हाथ उठाना, Bad Rahu, एक ये एक क्रिमिनल ऑफेंस है। और ये वो हर काम कर जाते हैं जिनका राहु खराब होता है। वो बच्चे अपने पेरेंट्स के ऊपर हाथ भी उठाते हैं। मेरे पास बड़े केसेस आते हैं, माँ बाप आते हैं कि हमारे ऊपर हमारा बच्चा हाथ उठाता है। एक तो ऐसा केस था, मदर का कहना था कि मेरे को गिरेबान से पकड़ के सीढ़ियों पे घसीटता वो बच्चा मेरा नीचे लेके आया, मेरा बेटा, जिसको सर मैंने रो रो के मांगा हुआ है, जिसको मैंने ऐसे मांगा था, कौन सा धर था जो मैं, जहां मैंने माथा नहीं टेका, वो मांगा, वो ही मेरा गिरेबान पकड़ रहा है। खराब राहु। ऐसे लोगों को काउंसलिंग की बहुत ज़रूरत होती है, ऐसे लोगों को उपाय की बहुत ज़रूरत होती है। राहु बैलेंस करने के लिए कुछ रेमेडीज भी हैं, मैं आपको एंड में बताऊंगा। लेकिन राहु खराब की ये निशानियां हैं, केतु खराब की निशानियां स्पिरिचुअलिटी को नहीं मानते हैं, धार्मिक यात्रा कभी नहीं करेंगे, अगर करेंगे भी तो सौ नुक्स निकालेंगे। कोई धर्म प्रचार की कोई अगर संत बात कर रहे हो तो उनके अंदर नुक्स निकालेंगे। कोई एक सभा चल रही हो जिसमें कोई संत हो, वो कोई प्रवचन कर रहे हो, तो उस प्रवचन को ना सुनना, उस प्रवचन, प्रवचन में से खामियां निकालना। आप यूट्यूब निकालिए, किसी संत की आप कोई प्रवचन देख लीजिएगा, नीचे आपको जितने बैड कमेंट्स मिलेंगे, कुंडली उठाइए अपनी, आप चेक कीजिए आपकी कुंडली का केतु खराब होगा। प्रैक्टिकली बता रहा हूं ये, आप कुंडली खोल के देख लीजिएगा, क्योंकि सही चीज में नुक्स निकालना और धार्मिक चीज में नुक्स निकालना, केतु खराब।
सो, ये एक कॉम्बिनेशन होता है, जब कुंडली सामने आती है तो चीज़ें समझ आती हैं। ये भी पता होता है कि ये अगला इंसान बैठा है, ये मानता नहीं है, ये मानता नहीं है Astrology को, लेकिन ये आया है क्योंकि ये भेजा गया है किसी के थ्रू कि भैया तू जा, तुझे फर्क जो है वो जरूर मिलेगा। फिर वो लोग खुद ही कहते हैं सर मैं मानता तो नहीं हूँ, बट किसी ने बोला तो मैं क्या मैं आगे दिखा दूं, ऐसा होता है। सो ये जो मानता नहीं है, ये गुरु नीच के, नीच के गुरु जो होते हैं ये इंसान को थोड़ा लॉजिकल बना देते हैं। धर्म को मानूं तो क्यों मानूं, क्या है इसमें, क्या इसकी हिस्ट्री है, सारा लॉजिक से चलेंगे। सो जाना भी चाहिए, कोई ऐसी बात नहीं है। बट जो नहीं मानते वो आगे सामने बैठे हो तो कुंडली से साफ पता लगता है ये मानता नहीं है, सिर्फ भेजा गया हुआ है और ये भेजा गया हुआ इंसान ही अपनी कुंडली दिखाने आया है और ये उपाय भी नहीं करेगा कंप्लीट, सिर्फ इसको भेजा गया है, पुश किया गया कि ये सिर्फ अपनी ईगो सेटिस्फाई करने आया है या अपने आप को सिर्फ इसलिए आया कि किसी ने इसको कहा था जो मैं आ गया सर, बाकी मैं मानता नहीं हूँ। आप आए हैं अपने लिए आए हैं, किसी के लिए नहीं आए, मेरे लिए तो बिल्कुल नहीं आए, आप अपने लिए आए हैं। चाहे आप दिल्ली से आ रहे हैं, चाहे आप चेन्नई से आ रहे हैं, चाहे आप अमेरिका से आ रहे हैं, कनाडा से आ रहे हैं, आप अपने लिए आ रहे हैं। किसी के पास भी जा रहे हैं, आप अपने लिए जा रहे हैं। मैं, मुझे अगर डॉक्टर की जरूरत है तो मैं चल के उसके पास जाता हूँ क्योंकि मुझे ज़रूरत है। अब मैं डॉक्टर को बोलूँ डॉक्टर साहब मैं तो वैसे मुझे भेजा गया, किसी ने भेज दिया मेरे को, मैं आया नहीं हूँ, मुझे भेजा गया है, तो डॉक्टर तो अपना काम करेगा ही, उसका तो प्रोफेशन है, तो मेरा तो काम है, मेरा प्रोफेशन है, तो किसी भी Astrologer का प्रोफेशन है। सो ये कुंडली के अंदर की वजहें होती हैं जिस वजह से इंसान की नेचर ऐसी होती है। सो, पता होता है Astrologer को पता होता है कि ये सामने वाला बैठा हुआ इंसान है, ये मानता नहीं है, लेकिन इसको फिर भी दवाई देनी है, सो दवाई दे दी जाती है। खाना ना खाना तो अब इंसान का अपना खुद उसकी ड्यूटी है कि खाए या नहीं खाए, बट ये चीज़ें साफ दिखती हैं। सो खराब राहु के लक्षण हैं, खराब केतु के ये लक्षण हैं। अगर ये लक्षण दिखते हैं तो आपको कुंडली रेक्टिफाई करानी चाहिए।
तो राहु के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन आप तक सुनील जी ने पहुंचाई है, बहुत फ़ायदा होने वाला है आपको। लेकिन एक सवाल जो अभी भी मेरे दिमाग में है वो ये है, आपने एक बार बोला था कि आ, क्योंकि राहु तो किसी का भी ख़राब हो सकता है, किसी बच्चे का भी ख़राब हो सकता है, आपने बोला था कि किसी बहुत छोटे बच्चे की, शिशु की कुंडली जो है वो नहीं दिखानी चाहिए, तब आपने कहा था।
जी बिल्कुल ठीक है, करेक्ट जी।
और अगर बच्चों में ऐसा हो तो फिर क्या करें?
नहीं नहीं पुनीत जी, यहाँ तक कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो गया। मैंने कहा था कि चौदह साल तक हैवी उपाय नहीं करते। कुंडली तो पैदा होते ही क्या, पैदा होते क्या, पैदा होने से पहले लोग डेट्स ले लेते हैं कि सर कौन सी डेट डिलीवरी डेट लें। बहुत केसेस आते हैं ऐसे, इसमें डिलीवरी डेट्स लेते हैं, टाइम लेते हैं लोग। सो कुंडली तो पहले डिसाइड होगी। अब जब पैदा हुआ तो एक जो स्नैपशॉट था, स्क्रीन शॉट था जो आसमान का, यूनिवर्स का, सोलर सिस्टम का, तो वो हमने खींच पे खींच के एक पेपर पे उतारा, वो आपकी कुंडली बनी। जहां पे किस ज़ोडिएक में कौन सा प्लेनेट था वो आपकी कुंडली बनी। अब वो अब अगर दिखाएंगे नहीं तो आप कैसे पता करेंगे कि ये बच्चा जो है इसका कौन सा, अब गंडमूल है, पहले सत्ताईस अट्ठाईस दिनों में उसका रेक्टिफिकेशन होना जरूरी है, वो कैसे करेंगे? सो मैंने कहा था कि चौदह साल तक बड़े उपाय नहीं करते, छोटे छोटे टोटके करते हैं, बच्चों के टोटके करते हैं। कुंडली तो पैदा होते बच्चे की ही दिखानी चाहिए कि अगर कोई दोष है तो उसको टाइम पे पकड़ लिया जाए। अब गंडमूल जो है, जब चंद्रमा पर्टिकुलर नक्षत्र में होता है, मूल नक्षत्रों में होता है, जब चंद्रमा मूल नक्षत्र में हो तो गंडमूल होते हैं। ऐसे केस में 27-28 दिन फादर को बच्चा का, बच्चे का मुंह नहीं देखना होता, तो वो कैसे आप पकड़ेंगे? जब कुंडली आप दिखाएंगे इनिशियली। तो पैदा होते ही पहले जो बुजुर्ग होते थे पुनीत जी, आपने देखा होगा कि उनके फादर मदर वो तो बिजी होते थे, दादाजी दादी जी डेट लेके सीधा ही ब्राह्मण के पास पहुंच जाते थे कुंडली बनवाने के लिए कि बच्चा पैदा हुआ जी, इसके ग्रह देखिए सब शांत है, किसी के ऊपर भारी तो नहीं है, दादकों के ऊपर, नानकों के ऊपर, माँ के ऊपर, बाप के ऊपर, बहन के ऊपर, भाई के ऊपर भारी तो नहीं है, ये पहले पूछा जाता था। सो कुंडली पैदा होते ही बच्चे की दिखानी चाहिए, उसके जो छोटे मोटे टोटके होते हैं वो कर लेने चाहिए। कुछ ऐसे दोष होते हैं जो बचपन में ही हमने ठीक करने होते हैं। पहले ढाई साल के लिए तो एक चंद्रमा छठे घर में हो तो दोष लगता है, एक दोष उसको बोला जाता है कि ये एक योग है, इसको बालारिष्ट योग बोला जाता है चंद्रमा का। सो वो कब पता चलेगा? पहले ढाई साल में उसका उपाय होना चाहिए। पहले ढाई साल बहुत खराब होते हैं क्योंकि बच, बच्चे का जो बचपन होता है वो चंद्रमा छठे घर में हो तो पहले ढाई साल बहुत मुश्किल होते हैं। ये बालारिष्ट योग जो है ये बच्चों की कुंडली में, छोटे बच्चों की ढाई साल तक के बच्चों की कुंडली में इफेक्टिव रहता है। सो इस कारण कुंडली दिखानी बड़ी जरूरी है। अगर किसी को डाउट है, आज मैं क्लियर कर रहा हूं, कुंडली हर बच्चे की दिखानी चाहिए, लेकिन हैवी उपाय, बड़े बड़े उपाय, नारियल लीजिए, बच्चे के सिर से वारिए, फेंकाइए, ऐसा नहीं करना, और बहुत खास केसेस में होता है, वरना यही उपाय बैकफायर करते हैं। सो कुंडली सभी दिखाइए, उपाय ना करके छोटे छोटे टोटके के किए
अभी जब से कोविड काल थोड़ा सा थमा है, बहुत सारे लोग जो हैं वो बिना अपॉइंटमेंट के भी आ रहे हैं, तो ये ज़रूर गुजारिश करेंगे कि लोग जो है वो अपॉइंटमेंट लेके आएँ, क्योंकि बिना
जी। पुनीत जी गुजारिश आपकी बिल्कुल सही है। रीज़न उसका कि आप बिना अपॉइंटमेंट के आएंगे, मैं कहीं वास्तु विजिट में हूँ, किसी प्रोजेक्ट में हूँ, कहीं गया हुआ हूँ, तो आपको कई बार होता है लोग वापस मुड़ रहे हैं क्योंकि रश होता है, तो रश हम कर नहीं रहे।
हम्म।
मैं कोशिश करता हूँ कि एक टाइम पे एक इंसान हो तो हम रश नहीं कर रहे। सो लोग बिना अपॉइंटमेंट के जब आ जाते हैं तो रिक्वेस्ट है कि बिना अपॉइंटमेंट के मत आइए, मैं आगे से नहीं मिल पाऊंगा, आपके लिए मुश्किल हो जाएगी। कई लोग पीछे केस था वो बहुत दूर से आए हुए थे बेचारे, एक दिन स्टे किया, उनको पता ही नहीं है मैं हूँ या नहीं, वो आगे टाइम लेके मिली है जब भी आप आए।
तो ये बात इस वजह से की है क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो आ, सोचते हैं कि सुनील जी दफ्तर में आएंगे तो वहीं पे मिलेंगे, ऐसा नहीं होता है। वो इंजीनियर भी हैं <laughs> तो बहुत सारी चीज़ें जो है वो ध्यान में रखनी होती हैं। तो सुनील जी एक बात और भी है, क्योंकि हमने दिक्कत की बात की है, लेकिन Astro OPD का रूल है कि हम ज़्यादा जो है वो हल की बात करते हैं, सोल्यूशन की बात करते हैं।
जी बिल्कुल जी।
तो कुछ ऐसे उपाय बताइए, जब कुंडली लेके आएंगे तब आएंगे, तब दिखाएंगे, सब सब ये तो करना ही होगा, ये ज़रूरी है, लेकिन कुछ ऐसे जो एपिसोड लोग देख रहे हैं, जेनेरिक उपाय जो सब सब कर सकें।
पुनीत जी, Astro OPD का तो मंतव्य ये है कि अवेयरनेस, लॉजिक एंड सॉल्यूशंस, यही हमारा जो मेन एजेंडा है।
हम्म हम्म।
सो लॉजिक मैंने समझाया आपको, राहु केतु के लक्षण बताए मैंने आपको, मैंने कुछ चीज़ें बताई आपको। अब मैं आपको कुछ छोटे छोटे उपाय ऐसे बताता हूँ जो आप राहु खराब हो आप कर सकते हो घर के अंदर, केतु खराब हो आप कर सकते हो। सो सबसे पहला उपाय कि मोर पंख घर में ज़रूर होना चाहिए। सांप या छिपकली जो होती है, ये जो कीड़े मकोड़े होते हैं, ये जो है ये मोर से डरते हैं बहुत ज़्यादा। मोर पंख नेगेटिव इफेक्ट राहु के और केतु के भी, रादर बुध के भी जो है वो ख़त्म करता है। सो मोर पंख घर में ज़रूर होना चाहिए। और दूसरा, राहु किसी के कुंडली में ख़राब हो, ऐसे इंसान को बुधवार के दिन अपने घर का वॉशरूम खुद साफ करना करना चाहिए। क्यों? राहु गंदगी साफ करवाता है। अब ये तो है नहीं है कि रोड की जाके गंदगी साफ करेंगे या कहीं और की गंदगी साफ करेंगे। आपने अपने घर का वॉशरूम साफ करना है बुधवार को। करते करते आप अपने मुंह में कोई भी पाठ भी कर सकते हैं, साथ साथ अपने घर का वॉशरूम खुद साफ कीजिए। वॉशरूम को ड्राई रखिए, ज़्यादा चमकाइए मत, लेकिन ड्राई रखिए, साफ सुथरा रखिए, लेकिन चमकाना नहीं है उसको कि बहुत ब्यूटीफाई नहीं करना, वॉशरूम को ब्यूटीफाई नहीं करते। दूसरा नंबर, राहु को, राहु के इल इफेक्ट को ठीक करने के लिए आप चांदी की ठोस गोली चार ग्राम की किसी बच्चे के गले में डाल सकते हैं या उसकी पॉकेट में रख सकते हैं। अगर गले में नहीं डाल सकते, कई बहुत सारी वजहें होती हैं, नहीं डाल सकते, तो वो गोली जो है वो पॉकेट में रखिए। केतु ठीक करने के लिए घर के अंदर गंगा जल रखिए या कोई सरोवर, पवित्र सरोवर का जल जरूर रखिए। शांत देवी देवता का मंदिर हो वहां से लेके आइए या गंगा जल लेके आइए, वहां वो जल जो है पूरे घर में छिड़किए। केतु जो है वो उससे उसके इल इफेक्ट खत्म होते हैं। ब्लैक कलर के डॉग को घर में पालिए और बाहर के स्ट्रे डॉग्स को आप फीड कीजिए कच्चे दूध के साथ। और कोई बीमार हो वो भी ये चीज़ कर सकता है, इससे केतु शांत होते हैं। अपनी सबसे छोटी फिंगर, जो आपकी सबसे छोटी फिंगर होती है जिसको हम लिटिल फिंगर बोलते हैं, इस फिंगर में बिना जोड़ का सोने का छल्ला, वजन कुछ भी हो, ये डालिए। पॉसिबल हो तो केतु के लिए ही अपने लेफ्ट कान के अंदर एक सोने की बाली डालिए, चाहे वो आप जेंट्स हैं चाहे लेडीज हैं, सोने की बाली छोटी सी डालिए, वीरवार के दिन डालिए। छल्ला जो है ये भी वीरवार के दिन डालना है, वेट कुछ भी हो लेकिन हो गोल्डन का 22 कैरेट्स का। ये जो आप अपने कान में डालेंगे ये 18 कैरेट से 22 कैरेट तक आप डाल सकते हैं। इससे भी केतु के इल इफेक्ट्स खत्म होते हैं। ये जनरल रेमेडीज हैं, सभी ही कर सकते हैं। और ये जो जो बहुत ज़्यादा गहरे उपाय होते हैं यहाँ पे मैं नहीं बताता, जो जेनरिक नहीं होते, जनरल नहीं होते, वो मैं यहाँ पे नहीं बताता, वो कुंडली टू कुंडली वेरी करते हैं, वो कुंडली देख के पता चलता है। लेकिन ये जनरल रेमेडीज हैं जिससे आपको थोड़ा सा फर्क तो जरूर महसूस होगा। इसके अलावा मोर पंख पॉकेट में भी रखिए अपने, जिनके राहु खराब हो अपने मोर पंख पॉकेट में भी रखिए, इससे भी आपको इसका बेनिफिट जरूर मिलेगा। सो मोर पंख बहुत बेनिफिशियल है, अपने ऑफिस में रखिए, घर में रखिए, अपने दुकान पे रखिए, कहीं भी रखिए, जहां बैठते हैं वहां रखिए। इससे आपको एक तो नज़र से बचेंगे कि आपके ऑफिस में कई तरह के क्लाइंट्स आते हैं, कोई अच्छी नज़र लेके आ रहा है, कोई बुरी नज़र लेके आता है। मोर पंख पड़ा होगा तो वो नज़र का इल इफेक्ट भी बाय ग्रेस ऑफ गॉड ये वो भी कम करता है, क्योंकि उसमें बहुत सारी जो है पॉजिटिव ऊर्जा होती है। मोर तो हमारा नेशनल पक्षी भी है और इसके फ़ायदे बहुत हैं। जो पंख नीचे गिर जाते हैं वो लोग इकट्ठा करके बेच देते हैं, वो पंख आपके आपने उठा के अपने घर में रखना है, तो उससे आपको बहुत बेनिफिट होगा। ये राहु केतु के जनरल रेमेडीज़ हैं, बहुत मददगार रहेंगी। इसके अलावा एक चीज़ और आप कर सकते हैं राहु केतु के दोनों के इफेक्ट ख़त्म करने के लिए या बैड इफेक्ट ख़त्म करने के लिए, हलवा बनाइए आप इसका आटे का हलवा बनाइए, उसका रंग थोड़ा सा डार्क कर लीजिए। वो हलवा जो है किसी भी धार्मिक, स्पेशली केतु के लिए धार्मिक जगह के बाहर खड़े जो बैगर होंगे उनको खिलाइए, और राहु के लिए कहीं भी बैगर खड़े हों वो आप उनको खिला सकते हैं। केतु का इफेक्ट ठीक करना है तो मंदिर के बाहर खड़े होके जो बैगर्स खड़े होते हैं वहां बांटिए। राहु का इफेक्ट खत्म करना तो कहीं भी बैगर्स आपको राह चलते हुए मिलते हैं तो वहां आप उनको एक पैकेट बना के उनको दान कर दीजिए। दिन इसका होगा बुधवार का और गुरुवार का, ये दो दिन आप ये उपाय कर सकते हैं, इससे राहु केतु शांत होंगे। और जिसका राहु केतु शांत कर रहे हैं, या तो इसके हाथ लगवा दीजिए, उसकी फोटो से बाहर दीजिए, उस इंसान से बाहर दीजिए, उस यहाँ उसके थ्रू ही आप ये उपाय करा दीजिए, बेनिफिट जरूर मिलेगा।
तो बेनिफिट्स की बात रही, क्योंकि उपाय ना होते तो फिर क्या होता है ना, तो Astro OPD में उपाय जो है वो भर भर के मिलते हैं। अ, सुदेश कुमारी, इनका नाम आया है आज रैंडमली गुड लक रिपोर्ट में। ये जींद से हैं, हरियाणा से, कह रहे हैं बच्चे बात नहीं सुनते, इज्जत नहीं करते।
जी, इसके ऊपर पूरा एपिसोड होगा बच्चों के ऊपर, जो बच्चे जिद करते हैं, क्योंकि कुंडली टू कुंडली वेरी करती है प्रॉब्लम, लेकिन आपके लिए जब रिपोर्ट तैयार होगी तो इस बच्चे का जो भी इशू आएगा मैं देखूंगा, उससे उपाय करूंगा, और वो उपाय डेफिनेटली कीजिएगा, फर्क पड़ जाएगा।
जी, तो अभी बारी टिप की है।
आज टिप्स का ही था टॉपिक, रादर मैंने बहुत टिप बताया राहु केतु के, एक जनरल टिप। आज पुनीत जी से पूछते हैं कि आपने कौन सा टिप, आपको किस चीज़ का टिप चाहिए, मैं वही बताऊंगा।
अगर आपको आपके करियर में तरक्की चाहिए हो और आप घर वापसी करना चाहते हो।
जी <laughs> पुनीत जी के ये क्वेश्चन का मैं रीजन जानता हूँ। अगर घर वापसी करनी हो तो एक जनरल रेमेडी है, वैसे तो डिपेंड करता है कि गोचर में क्या चल रहा है, आपकी वापसी सक्सेसफुली वापस, वो रीजन उसके आपकी कुंडली के अंदर होता है, वापसी होगी या नहीं होगी, बेनिफिशियल होगी या नहीं होगी, तो वो तो कुंडली का पार्ट है, वो मैं आपको <laughs> देखूंगा जरूर।
घर वापसी करनी हो, वो सक्सेसफुली करनी हो। <laughs>
लेकिन एक जनरल रेमेडी, एप्पल लीजिए, सेब, सेब लीजिए, सेब खाइए। सेब के जो अंदर बीज होते हैं, ये उपाय बहुत एक क्लासिकल रेमेडी है, बड़ी पुरानी किसी बुजुर्ग ने मेरे को बताई थी, वो मैं आज आपको बता रहा हूँ। और ये इफेक्टिव है, ये आ, मतलब कि की भी हुई है और प्रूव्ड एंड ट्रस्टेड भी है, और ट्रस्टेड भी है, टेस्टेड भी है। तो सेब खाइए, दिन कुछ भी हो, सफ़ेद सेब के जो बीज होते हैं वो सफ़ेद साफ सुथरे कपड़े में डाल के अपने पॉकेट में डाल लीजिए। कुछ दिनों में स्थितियां ऐसी बनेंगी सक्सेसफुली, या तो ट्रांसफ़र वापस हो जाएगी या आपको कोई ना कोई जॉब अपने घर के आसपास से मिल जाएगी। ये उपाय कीजिएगा, डेफिनेटली फर्क पड़ेगा।
तो फिर मुझे लगता है कि मेरे साथ साथ आपकी भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो है वो सॉल्व हो गई होंगी। तो इसी इसी दुआ के साथ कि सब कुछ जो है वो रोशन रहे और आपके घर में खुशियाँ जो हैं बरकरार रहे। इजाज़त लेते हैं, जल्दी मिलेंगे। धन्यवाद।